हमारी चैनल से चुनियों करें यूट लूप पर लिम्राइजिटी सब्स्क्राइब करें चाहते हो तो हमारी जमात में आ जाओ गयर मुकलित बन जाओ आठी रिकात में काम चल जाए नमाद पढ़ना हुआ तो घटा दिया और गोश्ट खाना हुआ तो बहाद का कुर्बानी तीन दिन नहीं है चार दिन जब तक चार दिन ताजा ता तक गोश्ट नहीं खाएंगे मशहूरो मारूब सहाबा की रवायते हैं अबु बक्र सिंदीक अधरत अमर अब्दल्ल्ला इबन अमर बरा इबन आजिक अधरत अली ये हदरात फर्मातें ऐयाम नहर सलासत अफजलोहा अवलो कुर्बानी तीन दिन है और पहले दिन कुर्बानी करना अफजल है इसका था ये हुआ की कुर्बानी तीन ही दिन है चार दिनाई है हद circuits अनाफिय अब्दल्ला इबन अमर के अधाद खरतें भुलाम रही है वो फरमातें अकुर्मान और यह मिलद्आ के बाद जब इदुस्ट आदा के बाद दो दिन है तो ईदुलादा को लेकर के पुर्बानी तीन दिन है यही सहाबा का मसलख यही तावईन का मसलख यही अउलिया कामेरीन का मसलख लेकिन इनका जमाना आया तीनों ने पुह पुर्बानी तीन दिन नहीं है बलके चर्प आसानी पैदा कर रहे हैं और महंगाई के इतवार थे इनका फटवा भी बदला जब तक बकरा सस्ता था एक बकरे में एक की कुर्बानी हो रही था और बकरा महंगा हुआ थो एक बकरे में अर्सव की कुर्बानी होने था इनी से सीख कर कलकता के शमान याजियों ने भी एक फटवा दिया जब उनके सरवर आउर्दा लोगों उस पर दबाव बनाया कि तुम लोग कुछ गोर और फिक्र नहीं करते हो तुम लोग बहुत काहिल और निकम्मे हो देखो खेर मुकल्बिन को आए दिन नही नही बातें पैदा करते हैं और नया नया फत्वा देते हैं उम्मत के लिए सहूलते पैदा करते हैं तुम लोग भी कुछ गोर और फिक्र करो और आसानी पैदा करो तब शमानियाती लोग बनेंगे तुम्हारी जमात आगे बढ़ेगी उनके मुल्यों ने तीन दिन का सेमिनार किया और गोर और फिक्र के बाद एक फत्वा जारी किया कि अगर एक बक्रे में सव आद्मियों की कुर्बानी जायल है तो एक मुर्गे में साथ आद्मियों की कुर्बानी जायल है अब आप बताओ एक फत्वा दे रहा है कि एक बकरे में सव आद्मियों की गुर्बानी जाए एक फत्वा दे रहा है कि एक मुर्गे में साथ आद्मियों की गुर्बानी जाए और कुछ दिनों के बाद ये फत्वा देंगे कि एक गवरिया में साथ आद्मियों की गुर्बानी जाए ये दोनों अपने अपने फत्मा सा जाहिर कर रहे हैं ये जन्टी नहीं हैं इसलिए कि अल्लाह के निवी निर्शाद फर्माया मुटे और फर्बा जनवरों की खुर्बानी करो क्योंकि इसी खुर्बानी के जनवर पर बैट कर पुल सीराथ पार करना है जिस جانور के तुम पुर्बानी करते हो ये मोटा और फर्बा होना चाहिए क्योंकि इसी पुर्बानी के जानवर के जानवर कर बायट कर पुल सेराथ पार करना है और बुखाली के दूसरी हदीस में नभी इर्शाद वर्माते है कि इसे पुल सेराट के नीचे जहन्णम है अब दोनों हदीसों को जोड़ दो कि जिस जानवर की तुम कुरबा नी करते हो उसी जानवर पर बायटसराट पार करना है और पुल सेराट के नीचे ही जहन्णम है तो जब एक बकरे पर सौगे मुकलिस वार होगे और एक मुर्गे पर साथ शमानियासी सवार होगे बकरा भी वही उलट जाएगा, मुर्गा भी वही उलट जाएगा अब पुलसराथ के नीचे क्या है? जन्नत है कि जहन्नम है जहन्नम है तो ये कहा जाएंगे? जहन्नम में जाएंगे الحمدللہ हम लोगों को जानन में नहीं जाना है हम लोग जन्टियों की जमाँ से तालुक रखते हैं हम लोग जन्टियों के साथ रहने वाले हैं जन्टी गौस पाग है जन्टी हदरतِ خाजा मुनेदी चिश्टी अजमेरी है हदरतِ نिदामुतिन अउलिया है हदरतِ सेय सालार मसूद गाजी है हदरतِ قुद्बदीन बख्तियार काकी है हदरतِ زनून मिस्री है हदरतِ मारूप करखी है हदरतِ جुनायत बगदादी है हदरतِ सिर्वी सिक्ती है हदरतِ मखदूम अशरफ कशोचवी है ये सारे के सारे अवलिया एकराम चन्मति है और कभी आपने खोठी जिआ कि ये सारे के सारे अउलिया एकराम जो 30 सदी हिजरी के बाद प्यदा हुए ये सबक्रिन सारे किसी ने किसी एमाँ के मática मुकलिब भी थे कोई हनवी था कोई शांति ही ता कोई मालिकी था, कोई हंगली था दुन्या में आए तक किसी सदी हिज्री के बार कोई ऐसा वली पैदा नहीं हुआ जो खेर मुकलित हो सारे के सारे उड़ियाए किरा किसी ने किसी एमान की पैर्वी करने वाले थे तम कहते हो तकलीद शिर्क है मैं पूछना चाता हूँ अगर तकलीद शिर्क और विदाथ है तो इस रास्ते पर चलने वाला गोस्ते से बन रहा है कुटब के से बन रहा है अब्ता के से बन रहा है माभूले राई के से बन रहा है ये दलीज है इस बात की कि तक्दित के रास्ते पर चलना, ये शुर्ष और विजात है यë तो आनलाग को रास्ता है, रज्जड आनलाग को रास्ता है, अज्ज़ कर रास्ता हूँ। नारा ए रिसालत, उल्माई अहले सुनत, जस्ने मेरा जुन नभी और याद रखिए ये फितनों का दाउर है बेशमार जमाते, मुसल्मानों के दीन और इमान पर अमला करने के लिए तैयार कोई नमास के नाम पर धोका दे रहा है, कोई तबलीग के नाम पर धोका दे रहा है कोई जमात में शामिल करने के नाम पर लोगों को बेखूफ बना रहा है लेकिन अलहमदुलिल्ल्ह आपको बेखूफ नहीं बन रहा है اللہ والوں کے راستے پہ چلنا ہے صحابہ کے طریقے پہ چلنا ہے اور صحابہ کا طریقہ اور عقیرہ ہم نے bleibt کے سامنے بیان کر دیا صحابہ نبی کے غیب پر ایمان如此 صحابہ نبی کی شفاعت پر ایمان残تے تھے صحابہ نبی کے گذینے سے دعائیں مانتے تھے صحابہ نبی کی تازیم میں کھرے ہوتے تھے صحابہ زیارتِ قبر گو جاتے تھے صحابہ حضانِ سماع کرتے تھے الحمدللہ صحابہ کا طریقہ और सहाबा का अकीदा हमारे सामने है तो जो सहाबा के इन अकीदों के मताविक हो उसी को हमाले दुम्मत मानेंगे और उसी के साथ रहेंगे और जो सहाबा के तरीके से हट गया लाख हमादे पढ़े, रोदा रखे, खुरान की तिमारत करे जब सहाबा के तरीके पर नहीं है तो हरकिस हरकिस यो मुसल्मान बिन नहीं हो लेकिन आजाजी वो गरीब सुले कुलियत के माल है किसी भी कलमागो को काफिर न कहुँ किसी भी कलमागो को बुरा भला न कहुँ ये कौन सी बात हुई किसी कलमा गो को काफित न कहूँ हदरते सिद्धी के अकबर की खिलाफत काइम हुई और कुछ लोगों ने कहा कि हम नमाद पढ़ेंगे रोजा रखेंगे लेकिन जकात नहीं देंगे जकात की फर्जियत के मुनकिर हो गए हदरते सिद्धी के अकबर ने उनसे जहाद परवाया मैं पूछना चाहता हूं मुनकिरीन जकार क्या कर्मा नहीं पढ़ते थे क्या वो रोजा नहीं रखते थे क्या वो दारी नहीं रखते थे क्या वो गौरान की तरावत नहीं करते थे सब मुच करते थे शिवे जरूरी अपर का इनकार किया तो कार इसलाम से बाहर हो गए और सिद्धी कि अकबर ने जिहाद का उलान फर्माया परते सिद्धी कि अकबर ने जिहाद करके ये साइब कर दिया कि आदमें लाख नमादें पढ़े रोड़ा रखे कुरान की दिलावत करे लेकिन जब जब अक्तमान करूल याते दिन को तसलीम ना करे उस वक्तन वो मुसल्मान नहीं हद्रते सिद्धी के अकपर रजी लाह उताला अन्हों ने जियात परमाया कुछ मारे गए जो बचे कलमा परकर इसलाम में दाखिल हुए हद्रते अली करम लाह उताला वजहुलकरीम के जमाना आया दो बाती फिर्पे पैदा हुए एक को राफ़ी कहते हैं दूसरे को खारजी कहते हैं हद्रते अली करम लाह उताला वजहुलकरीम ने खारजीयों से जियात परमाया जियात करने की वजह क्या थी बेजा कुफर का फत्वा लगाना शिर्ग का हुक्म लगाना जब जंग सिफीन में एक तरफ हदरत अमीर माविया की फोजें खड़ी थी हदरत अली की फोजें दूसरी तरफ खड़ी थी खमसान की लड़ाई हो रही थी कई हजार सहाबा और ताबई शहीद हो गए और खरीब था कि हदरत अमीर माविया को शिकस्त हो जाती तो हदरत अमीर माविया ने एक खास ख़त्मत अमली की बुन्याद पर एलान परबाया अपनी फोजों से कि तुम लोग नेजों पर कुरान लपेट कर फजा में बलंग करो और हो है अगर आप किताब अला पर एमान रखते हो तो इसी किताब की रोशनी में सुला के लिए तैजाल हो जाओ ताकि खौरेजी का सिसला बंद हो जाए हदरते अली मौला काइनात ने फरमाया बेश्च्च मैं किताब अला पर एमान रखता हूँ खौरेजी पसंद नहीं करता और हदरते अली ने फ़रा अपनी फोजों को पीछे हटा लिया और अमीरे माविया ने भी अपनी फोजों को पीछे हटा लिया अभी की जना से कुछ लोगारी हुए और उनों ने का आए अली अब हम आपका साथ नहीं देंगे अब हम आपकी तरह से जन नहीं लड़ेंगे हदरति अली ने कहा क्यों मेरा साथ छोड़ रहे हो तो उन्होंने इहीं की तरह शिर्ट का फत्वा दाग दिया कहा आप मुश्रिक ओ गये हदरति अली ने कहा कैसे मैं मुश्रिक हो गया कहा इसलिए कि आप ने गैर गैर उन्हों हम बना लिया और पकुरान फरमाता है इनिल्हुक्मु इल्ला लिल्ला हुक्म और फैसरा को सिर्व अल्ला के लिया है और आपने गेर उल्ला को हकम मानने की वज़े से आप मुश्रीक हो गए और हम आपका साथ नहीं देंगे हदरती अली कोई मामूली मौली नहीं थे कि उनको चक्मा देकर ये आके बढ़ जाते हदरती अली बाबुल इल्म थे मौला कािناत थे फाते खेबर थे दामाद पर मुझे गन्फूजन नहीं हैं हदरती अली ने बर्जस्ता फर्माया कलमतो हकिन उरीद बहिल बातिल आयत तो सही पढ़ी गई लेकिन माना गलत निकाला गया इसी से सावित हो गया कि हर दाओर के बातिल फिरके आयते पढ़ पढ़ कर गलत माना निकालते रहे कलमतो हकिन उरीद बहिल बातिल आयत सही पढ़ी गई लेकिन माना गलत निकाला गया अगर गैलों लाको हकम मान लिया जाए तो किया ये शिर्क है अगर ये शिर्क होता तो गुरान इजीम में जोजैन के इखतलाब के दूर करने के लिए दो दो हकम मुकरर करने का हुकम दिया गया है वे इन खिफ्तुं शिकाक पैने हमा वासु हकमा मिन अहलिहा ये रिदा इसलाही वफदिल्लाह पैना हमा अगर मिया बीबी में इखतलाब हो जाए तो एक हकम शावर की तरफ से और एक हकम बीबी की तरफ से मुकार्ण करो अगर इसलाह का इरादा है तो परवर्दिकार आगले आगलों के दिलों को जोण यहां एक हकम नहीं दो दो हकम मुकरर करने का हुकूली है तो बताओ खारजियों ने बेजा शिर्क का फत्वा दिया हदरत अली करम लाह ताला मुझहूल करीम ने उनसे जिहाद फरमाया क्या खारजी नमादे नहीं पढ़ते थे रोजा नहीं रखते थे खुरान की तिलावत नहीं करते थे सब कुछ करते थे लेकिन एक जरूरी हमर का इनकार किया तो खदरत अली ने उनसे जिहाद फरमाया इसका मतलब यह हुआ कि आदमी लाख नमादे पढ़े रोजा रखे खुरान की तिलावत करे लेकिन जब तक इमाम जरूरियाती दिन को तस्लीम न करे उस वाके तक वो मसल्मान नहीं हो सकता हदरत इमाम अहमद इबन हमबल का जमाना आया क्या आपको मालूम कि उस दोर में एक बातिल फुर्वा पैदा हुआ जिसने पुरान को मखलू कहा परवर्दिकार आलम ने उस फितने को कुचलने के लिए हदरत इमाम अहमद इबन हमबल को पैदा फरμाया इमाम अहमद इन हमबल ने दर्बार शाही में कले होगा इख्वान इखिछ लाहि कि लपनना उन्युन में तर्म उन्हों जिसने विसική ह्ते कि बातकीी हुआ जिन पर ़िए कफर उ इरतिदाद का रुक्म लगा क्या वो नमाजी नहीं पढ़ते थे, रोजा नहीं रखते थे, पुरान की तिलावत नहीं करते थे, जमाना और आगे बढ़ा, और हदरतِ मुझबित अल्फिसानी का जमाना आया, उस धार में एक जाहिल बादशाह के हिंदुस्तान पर हकूमत दी, जिसको अकबर कहा जाता है अकबर enca pig ऑदादम, उसकी जाहिल भोपरी में किसी ने ये बाट डाल दी, कर हेँर हजार साल के बाद एक नए दीन और यए मख़ब की जरुआ है, और इसलाम को हजार साल बीच चुके हैं, इतलिए एक नए धिन की जरुआ है, दीन इन इतली की जरुआ की जरुरी मुझग जित की हैसिये से हद्रते मुझदित अलफिसानी को पैदा फर्माया। हद्रते मुझदित अलफिसानी ने अक्पर के दर्बार में ठायब होता। उसके बहुती हाएद नजरियात की ठजिया मुडा दी। और जमाना आगे बढ़ा। इमाम अहमद रजा फादी ने भरेली का जमाना आया। उस दोर में एक दोनही हदारों फितने थे। देवनियत के फितना। वहादियत के फितना। गादियानियत के फितना। नेशलियत के फितना। शमानियादियत के फितना। बेशमार बाति फुर्थे थे, बेशमार फितने थे, एमाम अधमर रज़ा ने इन फितनों का सद्थे बात भर्माया आपकी खितनात को धुर्णा ने पुबल किया और आपके तजदीदी कार्मामों पर मस्लक अहले सुन्त को मस्लक अला हदरत से जोड़ दिया इसी आउर में मसले के आहले सुन्नत की पाइचार मसले के आला हसरते होती है बताओ ये भी कलमा पढ़ते थे कि नहीं पढ़ते थे सिल्फ कलमा पढ़ लेने से कोई मसल्बान नहीं हो जाएगा जब तक तक तमाम सरूलियात दिन को तस्लीम न करेगा इनकी किताबों में लिखा है कि जैसा इल्म हुजूर को हासिल है ऐसा इल्म तजएद अमर बलके जुमला बहाइम और हैवानात को हासिल नभी अकर्म स्लिट लाह ताला अलियुस्लम के इल्म को चुपायों और पागलों से तश्वी देना ये नभी की तोहीर है और नभी की तोहीर सरी कुप रहे इनोंने अपनी किताब में लिखा हुजूर अलियुस्लम के बाद कोई नभी फ़यदा हो जाए तो आपकी खात्मियत में कोई पर्क नहीं पड़ेगा इनोंने नभी आकरिम से घटा दिया, फात्या पर्sal Uni अल्हक ज़ाई पर्क को मैं आप से पूछना चाएटा हूँ, जो लोग और रो रसूँ की बारगाह में बस बार्किया करते हैं लाख नमादें पहें रोला रखें खर्वान की तिरा रखें हर्गिल हर्गिल यो मुसल्मान नहीं हो सकते शिफा शरीफ में इल्का हुआ है मल्लम यारिख अन्न मुहम्मद स्लिट लाओ लिसल्म आकिर अंबिया फलेश बिमस्लिम ले अन्न हुमन जरूरिया जिसका यह अधीदा हो को हजदूर अशलम आकिर नभी नहीं है वो मुसल्मान ही नहीं है चोटि हुँए हुए हुदूर वो जमाने के तबार चाहिए आख लाखरी नभी मानना यह जरूरिया ते दिन से है दुरर भुरर रसारिया और फटावा खेरिया में लिका है तमान मसल्मानों का इस बात रहिमार उत्वाक है जो नभी की शान खटाए नभी की तोहिं करे जो तनकी से रसालत का मुर्तबिब हो हरगी हरगी वो मुसल्मान नहीं है मैं आप से कुछना चाहता हूँ ये सारी तस्रीहां क्या इस बात की दलील नहीं है कि आदमी कल्मा पढ़ते हुए भी नभी की शान में अगर गुस्ताख ही करता है तो इसका कल्मा पढ़ना उसके हक मुद्वीद नहीं है क्योंकि नभी की ताजिम जरूरियात दीन से है जो नभी की तोहिन का लगा है ये जरूरियात दीन का मुद्वी है इसमिये लाख नमादे पहे रोजा रखे खुरान की तरावत करे लेकिन हरकी धरकी वो मुसल्मान नहीं हो सकता इसलिए हमारा रिश्टा ऐसे लोगों से खाइब नहीं हो सकता छूपे और मकार पैदा होंगे जो ऐसी ऐसी बातें करेंगे जिनको न तुम ने सुना न तुमारे आबाओ अज़्दाद में सुना तुम इन से अलग रहना इन से धूर रहना गई ऐसा नहोगी ये गुमराख कर दें और तुम को फितने में मुब्तरा कर दें लेकिन आप का हाल ये है कि अहल सुन्नत वल जमार के अलमा की महसिल में भी बैचते हो और उनकी तबलेग में भी चले जाते हो हमारे जर्सों में भी आते हो उनके जर्से में भी चले जाते हो हमारे पीछे भी नमादे पढलेते हो और करते हम तो दिन ब mater ले चले गये थे हम तो पुरान के लाम पर चले गये थे हम तो नमाद के मसाइल सीखने के ले चले गये थे हद्रतes एमां मुहम्मद इन सीरीन की खिद्मत में दो बद्मधभा ठाजिर हुए तार्मी में ये हदिस लिखी हुई है हद्रत एमाम मुहम्भ इबन सीरीन की खिद्मत में दो मज़ब आजिर हुए और इन बग्मजबों में से एक ने कहा हुदू मैं गुरान की प्तिरावच करना चाहता हूँ आप जरा सुन लीजिए इमाम मुहमद इन सीरीन ने फर्माया कि मैं हरकेद नहीं सुनूगा दोसरे ने कहा कि हुजूर मैं हदीथ पढ़ना चाहता हूँ आप सुन लेजिए आपने फर्माया मैं तुमारे मुझे हदीथ भी नहीं सुनूगा तोनों बहुत दोर देते रहे बड़ी कोशिश करते रहे कि आप सुन लीजिए इमाम मुहम्मद इबन सीरीन ने फर्माया मैं हरकित नहीं सुनूगा जब बहुत ज्यादा वो इसनार कर रहे लगे आपको जलाल आया आपने फर्माया या तो तुम लोग यहां से उपकर चले जाओ या महीं यहां से उपकर चला जाता हूँ जब इतना जलाल दिखाया थे ये दोनों चले गए इमाम मुहम्मद इबन सीरीन के दो मुरीद हदिर हुए उन्होंने का हुजूर क्या मामिला है ये कुरान सुना रहे थे सुनने में हरच क्या था ये हदिसे सुना रहे थे सुनने में हरच क्या था इमाम मुहम्मद इबन सीरीन फर्माते हैं ये दोनों बदमज़ब और गुनराथ थे अगर इनके मुहसे में कुरान और हदिस सुनता और ये उसका खलब मतलब बताते और वही मतलब मेरे दिल में बेख जाता तो मेरा इमान भी बरबाद हो जाता मेरा अकीदा भी लुट जाता इतनी जरूरी है कि अपने अकीदे की हिफाज़त के लिए बड़ मजबों के मुखसे ना बुरान सुना जाए ना अधिस रसूल सुनी जाए मैं आपसे पुछना चाता हूँ क्या आपका इमान इमाम मुहम्मद इबन सीरिन से जादा ठोस और मजबूत है इमाम मुहम्मद इबन सीरिन जलीलुकदर अतावई है हदरतِ अली के खलीफा है उनके मुरीब है खाफ की ताविर बताने में इमामत के दर्चे पर खायदे खाफ देखने वारा आपकी बारगाह में आता तो सिर्फ चहाँ देख कर बता देते इसका खाफ अच्छा है के बुरा है इमाम मुहम्मद मिसिरीन तो अपने इमान की अतनी इवादत करें कि बग मजबों के मुह से पुरान और अधीस की सुनना का बारा ना करें लेकिन आपका हाल ये है कि आपका इमान मून की तरह दर्मो नाजुक है जो आता है ठटपा मार कर चला जाता है और आप इसकदर गाफिल है कि कभी उनकी तबलीग में चले जाते है कभी उनके पीछे नमादें पढ़ लेते है कभी उनके साथ खाते पीते नजल आ रहे है क्या आप तर लाजिम नहीं है कि अपने दून और इमान की हिफादत करें बग मजबों की सोह है एमान वालों के लिए जहरे पातिर है अगर तुम अपने एमान की अफादत करना चाते हो तो बढ़ मजबों से दूर रहो यही कुरान का फैसला है और यही मसूर उल्ला का एलान है अल्लह ना कुरान में फर्माया लात जिदो कोमें युमिनूना बिल्लाह वर्यूमिलाकिन यवाद्थूना मनहाद ल्लाह वर्सूला वलो कानु आबाएहुम और अबनाएहुम और इख़ान हुम और अशीरत हुम उलाईतम अदबा फी कुलूब हमुट एमान वाइदहुम बिरुहिमिन हो ऐल्ली आप नहीं पाएंगे ऐसे लोगों को जो अल्लाह पर अर्योव में आखरत पर अ changनी करदे वो अल्ल्होर्सूल के दुश्मन से दोस्ती कर ले एक मुसल्मान की ये शान नहीं हो सकती ये अल्लहोर्सूल का दुश्मन अपना बाप क्यों और हो अपना भाई क्यों नहो अपना बेटा क्यों नहो अपने पुम्बे और टबीले का क्यों नहो जो अल्ला और रसुल के दुश्मनों से दोस्ती नहीं करते ये वो लोग हैं कि उनके दिलों में अल्ला ने एमान को जबा दिया है और रुरु इसके जरीए उनकी ताइद औ हमायत परमाईए है बद मध़बों से दूर रहना ये तो परवर्बिकार आलम का एलान है ये तो नबी का एलान है नबी अक्रम स्लिल्लाहु ताला लियुसल्म ने जगा जगा हदीसों में इन से दूर रहने का हुक्म दिया इन से रिष्टा नाता इनके साथ उठक बैठक इनके साथ खाना पीना सब को नाजाइज और खराम करार दिया है लेकिन आज इस अबर सुले कुलियत पर रही है कि जिस वाद हो वो इससे परहेद नहीं कर रहा है और रिष्टा नाता करने में आगे बढ़ जा रहे हो मैं आप तो बड़े अधर के साथ ये कहना चाहूंगा कि अपने दीन के दुश्मनों को पहचानो और उन से दूरी इक्तियार करो नमाज से धोका नखाओ रोजों से धोका नखाओ नभी अकर्म ने बहुत पहले फरमा दिया था ये नमाजें बहुत पढ़ेंगे रोजा बहुत रखेंगे खुरान की तिलावत बहुत करेंगे अच्छे अच्छे काम बहुत करेंगे ये अतने नमाजें पढ़ेंगे कि तुम अपनी नमाजों को इनकी नमाजों के आगे हकी समझोगे अपने रोजों को इनकी रोजों के आगे हकी समझोगे अपने आमाले सालिखा को इनके आमाल के सामने हकी समझोगे तुफ्किरूना सलातकु मिन्दा सलातहिम वस्यामकु मिन्दा स्यामहिम वामानकु मिन्दा आमालहिम यक्लूने लुड़ान वला युजाविदो तरापिहिम यक्लूने लुड़ान की तिलावत करेंगे मगर तिलावत इनके हलक नीचे नहीं उतरेगी वायकूलूने मिन ओले खैरिल बरिया बात बात पर रसुल पाक की हदीसें पेश करेंगे तो क्या नमाद पढ़ने की वज़े से मुसल्मान होंगे रोजा रखने की वज़े से मुसल्मान होंगे खुरान की तिरावत करने की वज़े से मुसल्मान होंगे नहीं यम्रुकून अमिन दीन तमायम रुकसा हुमिन रम्या ये दीन से ऐसे ही बाहर होंगे जैसे तीर कमान से बाहर हो जाता है नभी ने इनकी पहचान भी बताई सीमा हो मुट तहले वो मुशम्मिर अजूर इनकी पहचान ये होगी कि ये सर खूब चिलवाएंगे और पाई जामा बहुत उचा पहनेंगे ये अलामतें क्यों बेयान की जा रही है ये निशानिया क्यों बेयान की जा रही है ताके इन अलामतों से आप दूर रहे और ये अलामतें जहां पाई जा रही है उनसे दूर रहें ये अल्लाह का पैगाम है यही रसूल अलाह का पैगाम है और यही अमाम अहमद रजा का पैगाम है गुष्मन अहमद पे शिद्ध कीजिए मुल्हितों की क्या मरुवट कीजिए घर्वें जन जाएं बे दिनों के दिल या रसूल अलाह की कसरत कीजिए कीजिए चर्शाउने का सुभो शाम जाने का फिर पर गयामत कीजिए मिसले फ़ारी सल्दले होनदे में जिक्र आयात विलादत मैं इतिहाद का मुखालिप नहीं हूँ लेकिन निशाने मजभव मसलब को मिटा कर कोई इतिहाद नहीं हो सकता जो इतिहाद चाहते हैं वो अपने अकाइदे कुफरिया से तुबा कर ले जिन किताबों में नभी अकर्म की गुस्ताखिया लिकिए हैं उन किताबों को चोड़ा पलब कर आग लगा दे जिन मॉलिया ने गुस्ताखिया की हैं उनके कुफरों इतिबाद का एलाम कर दे अल्हम्दुलिल्लाव सबसे पहले हम इनको गड़े लगाने के लिए तक्यार हैं लेकिन जब तक नभी किशान में गुस्ताखिया करते रहेंगे और जब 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 गुस्ताखियों ते भरी के बाबे च्च्ची रहेंगे और जब तक तुम बेज़ा को फ्रोशित का फत्वा देते रहोगे नभी किशान खताते रहोगे अज़मते उलिया पर आमला करते रहोगे उसलागता तक हमारा तुम से इतिहाद नहीं हो सकता हम अपने बाब के तातिल को माफ कर सकते हैं लेकि रसुले पाक के गद्दार को माफ नहीं कर सकते ऐसा नहीं हो सकता कि नभी किशान में गुस्ताखियों पर बैट कर खाते हुए भी नज़र आओ तुम्हारे बाब के शान में कोई गुस्ताखी कर दे तो जिन्दगी भर के लिए रिश्टा तोड लेते हो कभी शादी बिया में उसको पूछते भी नहीं हो अपने दस्तर्खान पर बिठाते भी नहीं हो जो अल्लाहु रसूल की बारगा के बुस्ता है सच्चा और प्रक्टा मुसल्मान किसी खिमत पर उनके साथ इत्षाद नई कर सकता ये अल्लाह का मुक्न है और ये रसूल लाह का पैगाद है नारे तक्दिर नारे रिसानत दफ्रे मेरा जुन नभी वल्माहिल सुन्न जिन्दाबाद प्रक्टा अला अता फर्माए कि हम दीन के दुश्मनों से दूर रहे और किसी खिसम का हमारा उनके साथ कोई ताल्लुक न हो इनी बातों के साथ अपनी तक्रीर खत्म करता हो वाख रुदावाना अनिल्हम्दुल्लाह रब्लामिन लहद में इश्गे रुखे श्राग लेके चले अधेरी राज सुनी थी चिराग लेके चले तेरे गुलामों का नक्षे खदम रहे खुदा व क्या पहक सके जो ये सुराग लेके चले वाख रुदावाना अनिल्हम्दुल्लाह रब्लाल